चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं। अप्लाई करने जा रहे हैं हम लोग Patanjali credit card को। आ, सबसे पहले हमें कोई ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ब्राउज़र ओपन करने के बाद हमें यहाँ पे सर्च करना है टेक
<clears throat>
TECH SHAKYA, और ये हमें पहली वेबसाइट मिल जाएगी और पहली ही लिंक मिल जाएगी। इसको हमें ओपन कर लेना। थोड़ा स्क्रॉल करने के बाद हमें ये लिंक मिलेगी, हमें इस लिंक पे क्लिक करके
न्यू टैब पे चले जाना है। फिर लॉग इन विद डिजिटल सेवा पे क्लिक करना है। फिर हमें यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करना है, हमारी डिटेल आ जाएगी। फिर यहाँ पे रिकॉर्ड्स का डेटा आ रहा है जीरो जीरो जीरो, तो व्यू रिकॉर्ड्स पे क्लिक करने के बाद ऐड न्यू यूज़र पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे यूज़र का नाम डालना है, जैसे मैं अपना ही खुद का अप्लाई कर रहा हूँ। ईमेल आईडी ज़रूर डालो, PAN number, date of birth और इसको सेव पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे PNB रेफरेंस आईडी, यहाँ पे एप्लीकेशन अपलोड का यहाँ पे वो डालना है। तो ये रेफरेंस आईडी कहाँ से मिलेगी, जैसे ही इस पर क्लिक किया तो ये हम इस स्टेप पे आ गए। यहाँ पे अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे पैन नंबर डालेंगे, नो पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे मेल आईडी दोबारा से वही डाल देंगे और फिर यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। I agree, accept and proceed. OTP गई है मेरे मेल पे भी और मेरे मोबाइल नंबर पे भी। ओके, मेल पे तो ओटीपी आ गई है और मोबाइल पे भी ओटीपी आ गई है। पहली डेट पे क्लिक करना है, आधार नंबर डालना है, नेम ऑन आधार डालना है, सबमिट पे क्लिक करना है, I agree पे क्लिक करना है, एक्सेप्ट एंड प्रोसीड पे क्लिक करना है। यहाँ पे ओटीपी मेरे फ़ोन में आई क्योंकि मेरे मोबाइल, मेरे आधार कार्ड में मोबाइल नंबर ऑलरेडी लिंक्ड है। ओके, अभी पूरी डिटेल खुल गई है। यहाँ पे यहाँ पे आईटीआर लॉगिन की डिटेल डाल सकते हैं अगर डालना चाहूँ मैं। बैंक को देना कोई रिस्क नहीं है, बट मैं दे देता हूँ। दोबारा से पासवर्ड डालने के बाद इसको सबमिट पे क्लिक कर दिया। I agree, I authorise PNB subsidiaries, जो मैंने अपनी आई इनकम टैक्स की क्रेडेंशियल्स दी हैं वो सिर्फ मेरे डेटा को वेरीफाई करने के लिए है। I understand वगैरह वगैरह, इनकम टैक्स ठीक है, ओके वेरीफाई, नो प्रॉब्लम, करो वेरीफाई भाई।
<clears throat> आ, यहाँ पे देखिए I T R acknowledgement detail fetch successfully, तो यहाँ पे मेरे हिसाब से सारी डिटेल आ गई है, बट इस ये बची हुई ये भर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करता हूँ, mister Shivam Shakya, name on card Shivam S H A K Y A, date of birth ठीक है, ईमेल आईडी ठीक है, सिंगल हूँ भाई अभी, और आधार नंबर ठीक है, माता का नाम, पिता का नाम, यहाँ पे एजुकेशन डिटेल डाल देनी है, तो मैं ग्रेजुएट हूँ और मेरा एड्रेस सेम ही है, ठीक है। फिर नीचे आने के बाद ऑर्गेनाइजेशन डिटेल डालनी है। मेरा एक CSC सेंटर है जिससे मुझे ये क्यों नहीं मैं चूज कर पा रहा हूँ भाई, ये मेरी ऑटोमेटिक पता नहीं कहाँ से ले ली, चार लाख पचास हज़ार शायद पैच कर ली है ऑटोमेटिक। यहाँ पे मैं डेजिग्नेशन सेलेक्ट करूँगा, तो एक्चुअली मैं, मैं एक अदर पे, अदर पे क्लिक कर दिया है। वैसे मैं इसमें देख सकता हूँ शायद बी एल ई दिया हो, क्योंकि मैं एक वी एल ई हूँ। एजेंट, हाँ एजेंट लिख सकता हूँ मैं, ठीक है, एजेंट लिख सकता हूँ। यहाँ पे एड्रेस डाल सकता हूँ, यहाँ पे एड्रेस डाल देता हूँ, C S C common service centre Vidhuna near Jai Shri ji, ठीक है, लैंडमार्क मध्य, पता नहीं मैं ये गलत भर रहा हूँ, बट मैंने ऑलरेडी पहले किए हैं तो मेरा हो गया। मतलब मेरे पास ऑलरेडी <laughs> दो credit card हैं, एक आईसीआईसीआई का है, दूसरा एचडीएफसी बैंक का है। ये two zero six two four three, customer type, business वगैरह वगैरह। तो मैं एक बिजनेस ऑनर हूँ, इसको टिक करके इसको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर रहा हूँ। ओके, यहाँ पे क्या लिख रहा है, आ, पतंजलि रुपए प्लेटिनम, ठीक है, आ, ओके, इसमें कैशबैक दो परसेंट है, ये प्लेटिनम कार्ड है, इसके बेनिफिट्स हैं। पता नहीं यहाँ पे मुझे दूसरा कार्ड क्यों नहीं दिख रहा है, मे बी मैं उसके लिए एलिजिबल नहीं हूँ या फिर कुछ भी हो सकता है। इसको मैंने टिक कर दिया और कंफर्म नेक्स्ट पे क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे नॉमिनेशन डिटेल मांग रहा है, तो मैं हाँ तो गाइज़ यहाँ पे हमें आईटीआर अपलोड करना है। आईटीआर के लिए हम जा सकते हैं आईटीआर इनकम टैक्स की वेबसाइट पे। आ, ये काम कस्टमर नहीं करेगा, ये काम आपको ही करने पड़ेंगे, उसकी डिटेल्स निकालनी पड़ेगी। मैं यहाँ पे अपना आईटीआर पोर्टल लॉगिन कर रहा हूँ। लॉगिन हो जाने के बाद यहाँ पे व्यू फाइल रिटर्न पे क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे ये लेटेस्ट ये वाला रिसिप्ट रिसिप्ट डाउनलोड कर रहा हूँ। इसको ओपन करने के बाद हमें यहाँ चार लाख पच्चीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का ये मैंने रिटर्न फाइल किया है। ओके, चलिए ठीक है, एक ये चीज़ हो गई। और दूसरी हमें चाहिए है बैंक स्टेटमेंट छः महीने की। ओके, तो उसके लिए हम जाएंगे, क्योंकि मेरा अकाउंट एक्सिस बैंक में है तो मैं एक्सिस बैंक की नेट बैंकिंग खोल लेता हूँ और लॉगिन करता हूँ। तुक्का बढ़ गया है भाई, तुक्का बढ़ चुका है। ओके, अकाउंट्स पे क्लिक कर रहा हूँ। अभी क्या मुझे क्लिक करना, मुझे स्टेटमेंट निकालनी है, तो स्टेटमेंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिटेल स्टेटमेंट और मुझे छः महीने की स्टेटमेंट चाहिए। तो अभी जनवरी चल रहा है, दिसंबर, नवंबर, छः महीने के हिसाब से मुझे जून से देनी है, जून से अभी तक की, ठीक है। यहाँ पे लिख के भी आता है this month, previous month, last three month, present financial year. तो ये छः महीने की हो गई। गो पे क्लिक किया मैंने। ओके, इसको मुझे पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड कर लेना है यहाँ से। गो पे क्लिक किया। ये सभी बैंक्स का अलग-अलग प्रोसीजर रहता है। आ, जैसे मेरा एक्सिस है तो इसका अलग है, आपकी H D F C, I C I C I अलग हो सकती है। ये मेरी छः महीने की ट्रांजैक्शंस हैं और मैं ये देखता हूँ मेरा टोटल टर्नओवर कितना गया, कितना मैंने पैसा घुमा दिया है। तो मेरा पैसा कितना घुमा है छः महीने में इस अकाउंट में, तीस लाख सात हज़ार पाँच सौ चवालीस रुपये। ओके, ठीक है, ये छः महीने के हैं तो मैं ये अपलोड कर सकता हूँ। मैं जाता हूँ उसी वेबसाइट पे दोबारा से जहाँ पे आईटीआर के लिए मैं आईटीआर, ये तो मेरा आईटीआर हो गया और ये मेरी बैंक स्टेटमेंट हो गई एक्सिस बैंक की, ये अपलोड कर दी मैंने। और सिक्स मंथ की स्टेटमेंट भी मैं चूज कर लेता हूँ और ये अपलोड कर देता हूँ। दोनों चीज़ें मैंने अपलोड कर दी हैं, इसको सबमिट कर दिया। आ, मे बी ये मुझे कंफर्म नहीं है कि वो बैंक से जो स्टेटमेंट निकलती वो डालनी है या फिर नेट बैंकिंग वाली, एक अटेस्टेड होती है, क्या कहते हैं उसको, वो स्टेटमेंट। अभी ये we are retrieving your details, we will appreciate your patience. इसमें लिख के आ गया है your unique application reference number is this and offered provisional credit card seventy six thousand. मुझे छिहत्तर हज़ार रुपये का credit card मिला, जो कि बहुत कम है क्योंकि एक्सिस ने मुझे पाँच लाख का दे रखा है और आईसीआईसीआई ने मुझे सात लाख का दे रखा है। नहीं नहीं सॉरी, सात लाख का, हाँ सात लाख रुपए का। यहाँ से मुझे वीडियो के वाई सी करनी है, बट ये जो नंबर है, ये ये रेफरेंस नंबर मुझे कॉपी करना है और इसका मुझे स्क्रीनशॉट लेना है। इसका स्क्रीनशॉट कैसे ले सकते हैं, कंप्यूटर में एक की रहती है प्रिंट स्क्रीन। प्रिंट स्क्रीन लेने के बाद आप पेंट ओपन कीजिए या फिर आप यूज कर सकते हैं snap tool, S N A P, snipping tool use करके ये आप इतना इतना स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। और इसको आप सेव कर लो डेस्कटॉप पे, save P A T A N G L E Patanjali one, ठीक है। इसको मैंने सेव कर लिया। अब दोबारा से उसी पोर्टल पे आते हैं, यहाँ पे रेफरेंस नंबर मुझे पेस्ट करना है। ए, ये जो रेफरेंस नंबर मैंने यहाँ से मिला है मुझे, ये रेफरेंस नंबर जो मिला है ये मुझे यहाँ पेस्ट करना है और यहाँ से वो स्क्रीनशॉट मुझे अटैच करना है। कहाँ गया, मैंने अभी डेस्कटॉप पे ही सेव किया है, ऑल फाइल्स, ये रहा, ये इसको सेव पे क्लिक है, सॉरी ये जेपीईजी फाइल ही मांग रहा है केवल। तो चलिए इसको मैं जेपीईजी में कन्वर्ट करता हूँ और राइट क्लिक करके ओपन विद पेंट और इसको मैं सेव एज जेपीईजी वन करके सेव कर दे रहा हूँ। ओके, तो इससे ये कन्वर्ट हो गई है, अब जेपीईजी फाइल हो गई है। अभी मैं इसको यहाँ से चूज करूँगा तो ये देखिए आने लगी वन। इसको मुझे सेव पे क्लिक कर देना है। अभी ऊपर पेज एक्सपायर लिख के आ रहा, तो मुझे लग रहा है इसको दोबारा से मुझे लॉगिन करना होगा। करते हैं दोबारा लॉगिन, लॉगिन पे क्लिक किया, काफ़ी टाइम भी तो हो गया बाकी, मतलब पूरी प्रोसेस मुझे करने में। हाँ, एक रिकॉर्ड इसमें ऐड है, ये रिकॉर्ड है, इसको व्यू पे क्लिक करना है। हाँ, यहाँ से मैं एडिट कर सकता हूँ इसको, यहाँ से चूज करके ये फाइल यहाँ पे सेव कर रहा हूँ, ठीक है। अपलोड, ये दोनों चीज़ें अपलोड हो गई हैं। यहाँ स्क्रीनशॉट है, ये मेरी डेट ऑफ बर्थ है, ये रेफरेंस आईडी है, ये व्यू डिटेल, यहाँ से मैं व्यू डिटेल देख सकता हूँ या यहाँ से एडिट कर सकता हूँ। यहाँ से कंप्लीट your video KYC का ऑप्शन आ रहा है।
यहाँ पे वही नंबर मुझे डालना होगा। बट इसके लिए एक नियम है कि इसके लिए टाइम मुझे 10 से 6 बजे के बीच में ही करना होगा। 10 से, इसके पता नहीं वीडियो केवाईसी का क्या टाइम है, मैं अभी चेक कर लेता हूँ सबमिट करके, यहाँ पे लिख के आ जाएगा, क्योंकि मुझे नहीं लगता, क्योंकि रात में तो वीडियो केवाईसी होती ही नहीं। हाँ ओके, ये रिडायरेक्ट भी कर रहे हैं। हाँ ठीक है, ये है देखिए चीज़ें, video KYC only banking hours में ही कर सकते हैं 10 से 5 तक के लिए। तो मैं इसको कल कर करता हूँ और फिर मैं आपको बताता हूँ। ओके,
इसके बाद आपको वीडियो केवाईसी कर लेना है। जैसे ही आपकी वीडियो केवाईसी सक्सेस हो जाती है आपको फिर वेट करना है। फिर आपको बैंक की तरफ से मैसेज आ जाएगा कि आपका credit card अप्रूव हो गया है और जो आपने मेलिंग एड्रेस डाला हुआ था उसी एड्रेस पे आपको भेज दिया जाएगा। तो वीडियो केवाईसी करते टाइम मैंने वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि मुझे याद ही ना नहीं रहा उस टाइम पे, और मेरी वीडियो केवाईसी पर हो चुकी है। मैं कुछ स्क्रीनशॉट्स आपको डाल दूंगा। Thank you.